तो अब क्या भारतीय जनता पार्टी सीबीआई के जरिए नीतीश कुमार को पकड़वा देगी? सवाल इसलिए क्योंकि नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा का कहना है कि अगर राज्य में भ्रष्टाचार इसी प्रकार से जारी रहा तो बहुत जल्द नीतीश कुमार सलाखों के पीछे जाएंगे। विजय सिन्हा का यह कहना इसलिए और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि समय समय पर यह कहा जाता रहा है कि सीबीआई की तरफ से तेजस्वी यादव को फंसाने की पूरी कोशिश चल रही है। और इसी बीच बीजेपी ने साफ तौर पर कहा कि नीतीश कुमार को तब एहसास होगा जब वह अभी जेल चले जाएंगे। विजय सिन्हा का कहना है कि नीतीश कुमार पाप कर रहे हैं और नीतीश कुमार को अपने पाप के बारे में तब पता चलेगा, उनको तब एहसास होगा जब नीतीश कुमार भी वहीं चले जाएंगे जहां लालू प्रसाद यादव गए थे। इस वक्त नीतीश कुमार इसलिए भी ज्यादा चर्चा का विषय बने हैं क्योंकि नीतीश कुमार खुद को पीएम उम्मीदवार एक तरीके से मान चुके हैं और नीतीश कुमार ने जब से कहा है कि भारतीय जनता पार्टी को 2024 के चुनाव में 50 सीट भी नहीं जीतने देंगे, तब से लगातार भारतीय जनता पार्टी और जदयू के नेता एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं और कोई किसी का जवाब दे रहा है। और इसी सिलसिले में जब नीतीश कुमार के जेल जाने की चर्चा भी शुरू हो गई है और उसका कारण भ्रष्टाचार बताया गया है और भ्रष्टाचार के कारण जेल का मतलब है कि सीबीआई की एंट्री। बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। विजय सिन्हा अब नीतीश कुमार को आंख दिखाते हुए कहते हैं कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे देश को भ्रष्टाचार मुक्त बनाने के लिए सोच लिया है और उन्होंने अपने इरादे की घोषणा भी कर दी है। तथा इसके बाद विजय सिन्हा कहते हैं कि नीतीश कुमार को अपने पापों का एहसास होगा और विजय सिन्हा का सिर्फ यह कहना था कि चर्चा चल पड़ी। विजय सिन्हा सीधे तौर पर कहते हैं कि नीतीश कुमार ने जो पाप किया है और अगर भ्रष्टाचार इसी प्रकार से बढ़ता रहा तब वे जेल जाएंगे। मतलब कि विजय सिन्हा नीतीश कुमार को चेतावनी दे रहे हैं कि आप संभल जाइए, वरना भ्रष्टाचार इसी प्रकार से होता रहा तब आप जेल चले जाएंगे। अब एक तरफ नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी को 50 से ज्यादा सीट जीतने नहीं देंगे, तो दूसरी तरफ इसी नीतीश कुमार को भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि अब सब कुछ छोड़ दीजिए क्योंकि आप भी वहीं जाएंगे जहां आपके बड़े भाई लालू प्रसाद यादव गए थे। और लालू प्रसाद यादव कहां गए थे? तो लालू प्रसाद यादव जेल गए थे। और अब भाजपा वालों का कहना है कि नीतीश कुमार भी जेल चले जाएंगे। और जेल क्यों जाएंगे? तो भ्रष्टाचार के कारण उनको जेल भेजा जाएगा।
एक बात तो साफ है कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के साथ आने से भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह परेशान है और नीतीश कुमार सिर्फ बिहार में भाजपा को परेशान नहीं कर रहे हैं, बल्कि उनकी तो कोशिश है कि वह विपक्षी दलों की तरफ से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार बन जाएं। और इस लिहाज से भाजपा को भी अब लग रहा है कि नीतीश कुमार बिहार के बाहर भी उसको परेशान करेंगे तथा इसीलिए अब भारतीय जनता पार्टी का हर नेता सीधे नीतीश कुमार के पीछे पड़ गया है। विजय सिन्हा तो एक प्रकार से धमकी देते हुए कहते हैं कि भ्रष्टाचार जिस प्रकार से बढ़ रहा है और नरेंद्र मोदी ने जिस प्रकार से कहा है कि देश को भ्रष्टाचार मुक्त बनाएंगे, मतलब कि नरेंद्र मोदी ने अपना इरादा बता दिया है कि भ्रष्टाचार खत्म होगा, भ्रष्टाचारी खत्म होंगे, और नीतीश कुमार के राज्य में जैसे भ्रष्टाचार बढ़ रहा है तो अब नीतीश कुमार भी जेल चले जाएंगे। और जब भाजपा की तरफ से नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने यह कहा, तब चर्चा चल पड़ी कि क्या नीतीश कुमार अब नरेंद्र मोदी और भाजपा के तमाम बड़े नेताओं की नजर में चढ़ चुके हैं, मतलब कि नीतीश कुमार को अब भाजपा वाले देखना नहीं चाहते। नीतीश कुमार ने जब से सत्ता बदली है, मतलब कि भाजपा का साथ छोड़कर उन्होंने तेजस्वी यादव का साथ दिया है और तेजस्वी यादव के साथ मिलकर सरकार बनाई है, तब से ही भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व नीतीश कुमार को पसंद नहीं कर रहा है। और जाहिर सी बात है कि केंद्रीय नेतृत्व पसंद करेगा भी नहीं, क्योंकि कुछ दिन पहले तक नीतीश कुमार हाथ जोड़कर नरेंद्र मोदी का स्वागत करते थे और आज यही नीतीश कुमार कहते हैं कि नरेंद्र मोदी की पार्टी भाजपा 2024 में 50 से ज्यादा सीट नहीं जीत पाएगी। और इसीलिए बार-बार कहा जा रहा है कि क्या केंद्रीय नेतृत्व की नजर पर नीतीश कुमार चढ़ चुके हैं, और इसीलिए विजय सिन्हा कहते हैं कि भ्रष्टाचार को प्रधानमंत्री मोदी खत्म करेंगे और नीतीश कुमार के राज्य में भ्रष्टाचार जो बढ़ रहा है इसके कारण वह जेल में चले जाएंगे। बाकी आपका क्या मानना है उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी, जो कुछ नया अपडेट आएगा बिहार की राजनीति से निकलकर, उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिए। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।